हेलो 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 दोस्तों आप सभी दोस्तों का स्वागत है हमारी इस चैनल पे मोबाइल गिटार की सीरीज को हमने जो शुरुआत की है उसका और एक वीडियो लेके मैं आज आ गया हूँ बहुत ज़न मुझे इंस्टाग्राम पर कॉमेंट कर रहे हैं कि भाई आप ओरिजिनल गिटार सिखाओ, ओरिजिनल गिटार बजाओ, हम हमारी ओरिजिनल गिटार फेक देते हैं ऐसे सब कुछ कॉमेंट्स आ रहे हैं बाट ये मैं सीरीज कीऊ कर रहा हूँ जिन लोगगे के पास गिटार नहीं है जो लोग effort नहीं करते बाट सीखना चाहते उन लोगों के लिए mobile guitar की ये छोटी सी series में try कर रहा हूँ क्योंकि walk band के series को आपने क्या ही response दिया last two years आपने जो walk band के लिए response दिया उसके लिए बहुत बहुत सरा thank you इस बार हम कुछ अलग कर रहे है सिर्फ mobile guitar के उपर focus करेंगे walk band के videos में मैं सब कुछ सिखाने की कोशिश करता था थोड़ा सा time कम पढ़ता था बड़ इस बार हम सिर्फ mobile guitar के साथ आगे जा रहे है तो आज का ये जो वीडियो है इसका अपने title देख रही है सासो की माला पे सिमरू में पी का नाम ये जो गाना है जिसका जो guitar वाला portion बहुत ज़दा trend में आया था trending वो एक music बना था जो आपने सुना होगा ये वाला तो ये music जो बजाया गया था ये आज हम try करेंगे mobile guitar के साथ बजाने की कुशिश करेंगे बट mobile guitar पे आपको भी पता है हम अभी तक जितने वीडियो देख रहे थे उसमें हम ये ऐसे chords बजा रहे थे nylon guitar ज्यादा तर यूज कर रहे थे तो तीन guitar के वीडियो जो किये mobile guitar के उसमें हमने ये nylon guitar ज्यादा तर देखी है हीरिये वाला वीडियो किया है वो मुझे ज्यादा पसंद आया है क्योंकि उसमें बहुती सही sound आया है बड़ उसके पहले आज जो वीडियो करने वाले है उसमें ये chords वाला section यूज नहीं होगा यहाँ पर जो pick का एक logo यहाँ पर दिया हुआ है इसको जब आप click करते हैं तो आपके पास ये guitar का fretboard दिखाए देता है इसको fretboard कहते है इसको frets कहते है बीच-बीच में standing वाली lines जितने है standing position है वो fret है और यह सब strings है आपको पता है 6 strings होती है guitar के अंदर जो मेरी दोस्त effort नहीं कर पाते guitar को तो इसके साथ आप आगे जा सकते हो इसके sound के साथ मतलब sound को सुन-सुन के आप समझ सकते हो कि यह E string ऐसे बचती है C major chord ऐसे बचता है यह सब आप sound के साथ सीख सकते हो और आपके original guitar के उपर acoustic guitar के उपर electric guitar के उपर आप बजा सकते हो बाद में तो आज जो हम सीखने वाले है यह सांसों की माला का जो guitar वाला section जो बजाया गया है बहुत ज़्यादा trending था वो आज हम सीखने की कोशिश करेंगे so basically आपको guitar सही से दिख रहा होगा अभी यहाँ पर आपको भी समझ में आ गया fret है fretboard है यह जहांसे tuning keys कहते है यह इसके उपर होती है और इसके नीचे से पूरा fretboard चालू हो जाता है so यहाँ पर मैंने सबसे पहले sus option on कर दिया यानि sustain on कर दिया मैंने last video में भी बताया था तो यहाँ पर जो music स्टार्ट होता है वो third fret के उपर से third string पे one two three यह third string से यहाँ पर से अपना music चालू होने वाला है so यह ऐसे होगा सासों की माला पे सिमरू में पिका नाम ऐसे टाइप से आप बजा सकते हो जैसे मैंने अभी live गाया यह गाने के लिए बहुत ज़्यदा मुश्किल है इसके उपर mobile के साथ गाने के लिए latency issue भी होता है और प्लस यह छोटे-छोटे से पार्ट में आपको भजाने में मुश्किल हो सकता है वैसे आप multitrack सिंद के अंदर record करके गास सकते हो बट यहाँ पर मैं आपको notes दिखाता हूं क्या-क्या भजा है उसके बाद में multitrack सिंद के अंदर जाके वो record करके भी दिखाऊंगा आपको बेसिकली कहां से चालू हो रहा है हमारा track यह 3rd fret से उपर से 3rd string जो है अब यह strings के नाम क्या-क्या होता है तो यह E, A, D, G, B, E यह नीचे से ऐसे होता है E, A, D, G, B, E जो यह E, A, D, G, G string जो है हमारी G string के 3rd fret पे सबसे पहले hit करना है G string की 3rd fret फिर 2nd string के यह 2 notes यह हमें याद रखने क्योंकि यह 2 notes हर बार लगते ही रहेंगे हर बार loop में यह 2 notes बजेंगे ही बजेंगे जो यह होगा अभी जो 1st string है उपर की सबसे top वाली string उसकी जो 4th fret है उस पे आपको hit करना है 3rd, 1, 2, 1, 2, 4, 1, 2 याद रखो फिर यहाँ पर जो 3rd string है जहाँ पर आपने पहले 3rd fret पे click किया था हम आपको 1st fret पे click करना है same repeat आगे यह याद रखने आपको अब उसके बाद 3rd pattern में यह जो 3rd अपने fret पे जो 3rd लिखा हुआ portion है उस पे जो 1st क्लिक कर रहे थे उसके ही नीचे 4th string पे यहाँ पर यहाँ पर आपको hit करना है थोड़ा सा मुश्किल लग रहा होगा मैं जो बात कर रहा हूं उसमें लेकिन याद रखो यह 4th strings को रिपीट अब इसका जो rhythm pattern है वो आपको ध्यान में रखना है याने 1,2,3,2,2,3 इस rhythm pattern में जाएगा याने इसको 3,4 कहते है rhythm pattern के बारे में या metronym कैसे जाता है या BPM क्या होता है exactly इस सब के उपर मैं एक detail में वीडियो किया है इसमें बहुत अच्छा response अभी तक आ रहा है I think 2 साल पहले का वीडियो है वो बर्ट उसमें बहुत ही कमाल का response आ रहा है वो अगर आपको देखना है तो information button में link मिलेगी description में भी वो link में डालके रखूँगा उसमें आपको यह सब 3, 4, 4, 4, 6, 8, 7, 8, exactly होता क्या है यह terms कैसे होते है यह आपको वहाँ पर पता चलेगा multi track synth के अंदर हमें जाना है देखो back करूँगा मैं यहाँ पर बहुत सारे options है इसमें multi track synth है जो लोग मेरे walk band वाले दोस्ते उनको यह multi track synth अच्छे से पता होगा इनको नहीं पता है उनको बता रहा हूँ multi track synth पर click करेंगे new song पर click करेंगे यहाँ पर आपको कुछ information correct करनी होती है अगर आपका गाना 4, 4 में है यह 4 by 4 है तो यह ऐसे ही रखना है बट यह गाना हमारा 3 by 4 है सो हम इसको change करेंगे 3 by 4 पर click करेंगे measures जो है वो हमारे 30 bars हमें 30 bars बजाने के लिए मिलेंगे जितने लंबे bars उतने बजाने के लिए आसान होने वाला और BPM जो है वो अभी के लिए हम 120 और 130 select करके छोड़ देंगे ok करेंगे अभी यहाँ पर 3 lines पर हमने click किया और metronym को सबसे पहले on किया metronym पर देखेंगे कि भाई जो metronym बज रहा है वो 3,4 का है या नहीं let's see 1,2,3,2,2,3 1,2,3,2,2,2 सासो की माला पे सिमरू मैं पी का नाम तो यह सही है metronym सही जा रहा है इसको stop करेंगे end पर लेके आएंगे अभी यहाँ पर plus पे सबसे पहले click करना है plus और जो हमने गिटार से लेक की थी वो गिटार यहाँ पर आ गई है अगर आप चाहते हो कि दूसरा sound गिटार का देखना है तो आप steel string गिटार भी try करके देख सकते हो मुझे थोड़ा सा harsh लगता है यह sound देखो कैसे लगता है सो यह थोड़ा सा harsh लगता है मुझे इसके लिए मैं use नहीं करता हूँ nylon गिटार सही sound करता है मतलब अच्छा sound करता है soothing लगता है यह सो यह अभी शुरुआत करते है record करना चालू करते है metronym on करना है सबसे पहले उसके बाद metronym 3 करते हैं लगता है यह थोड़ा से लगता है यहां तक ही record करते हैं क्योंकि इसके बाद यह cut हो जाएगा तो यह दो बार हमने पूरा लूप record किया है यहां पर देखो यह पूरा लूप दो बार record होके आ गया हमारे हाथ में अभी हम इसके साथ गा के देखते कैसे लगता है सांसों की माला पे सिमरू मैं पी का नाम अपने मन की मैं जानू और पी के मन की राम सांसों की माला पे सिमरू मैं पी का नाम तो ऐसे आप गा सकते हो दोस्तों इसके साथ सांसों की माला पे सिमरू मैं पी का नाम अभी आपको एक चीज़ बता चलके होगी कि मेरे को गाने के लिए थोड़ा सा टेंपो स्लो लग रहा है तो इस पूरे पोरिशन के टेंपो को आप फास्ट कर सकते हो मेट्रोनेम सबसे पहले मैंने आफ कर दिया मेट्रोनेम तो अभी वो टक टक का साउंड बंद हो जाएगा अभी इस वाले को पूरा आपको आपको फास्ट करना है तो यहां पर आपको क्लिक करना है एफेक्स के बाजु वाले इसमें 130 BPM को आपको 140 145 आपको जितना फास्ट करना है उस पोरिशन को वो आपको देखना है अभी फास्ट होगे देखो ए मैं रंग रंगी दीवानी ए मैं अलबेली मैं मस्तानी गाऊं बजाऊं सब को रिजाऊं ए मैं बीज सनम पे ऐसे आप गा सकते हो अभी मुझे काने के लिए दिक्कत हो रही थी क्योंकि इसका साउंड बहुत ज्यादा हैवी आ रहा है आपको सुनाई दे इसके लिए मैं हैवी रेकॉर्ड करना हूँ इसको तो बेसिकली ये ऐसा सब कुछ है आप बाद में इसको end में यहापर देखो save editing पे ok कर दो तो यहाँ पर आपके पास यही project है यह save हुआ project है आपको इसको mp3 अगर convert करना है तो mp3 पे convert कर दो यह mp3 बन जाएगा mp3 वाले section में जाओगे तो यह top में यह आ जाएगा इसके उपर आप गा सकते हो किसी को send करना है तो send कर सकते हो तो ऐसे सब कुछ था आज का यह जो tutorial में करना चाता था यह पूरा guitar के tab वाल जिस्तों के साथ और कौनसे कौनसे गाने हम सीख सकते है mobile guitar के साथ यह मुझे comment बताते रहो तो let's see आगे कौनसा गाना करें यह मुझे comment बताते रहो like नहीं किया तो like करो subscribe करो channel को thank you so much ऐसे ही प्यार ऐसे ही support बढ़ाते जाओ और भी बढ़ने दो subscribers बढ़ने दो subscribe करना भूल लमों thank you so much मिलते जल्दी तब तक खयाल रखो टाटा बाई बाई